Good morning students, good morning parents. कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी हिंदी टीचर दीप्ति रावल।
बच्चों, आज हम सीखेंगे संयुक्त अक्षर। संयुक्त अक्षर। तो इसके लिए आपको अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक में page number forty seven, chapter number nine open करना है। ओके, तो अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक में chapter number nine, page number forty seven open करो और चलो हम कुछ नया सीखने का स्टार्ट करते हैं। <clears throat> संयुक्त अक्षर। संयुक्त यानी कि जॉइंट करना और अक्षर यानी कि लेटर। तो कोई भी दो अक्षर अलग अलग जो वर्ण है, अलग अलग जो अक्षर है, उसको हम जॉइंट करके साथ में लिखते हैं, उसको बोलते हैं संयुक्ताक्षर। जैसे कि हमने संयुक्त व्यंजन सीखे कि क्ष, त्र, ज्ञ और श्र, ये जो थे वो दो व्यंजन को मिलाकर एक व्यंजन बनता था। अब है संयुक्त अक्षर, यानी कि जब भी हम शब्द बनाते हैं तो उसमें कोई शब्द आधा आता है और दूसरा जो है वो उसको ज्वाइंट करके हमें लिखना होता है, इसको बोलते हैं संयुक्ताक्षर। तो चलो आगे देखते हैं। इसमें सबसे पहले है बीच में सीधी रेखा वाले वर्ण, यानी कि बीच में जब भी हम कोई भी वर्ण लिखते हैं तो उसमें अलग अलग तरीके से लिखते हैं। किसमें किसी किसी में बीच में आ, सीधी लाइन यानी कि स्टैंडिंग लाइन आती है, किसी किसी में लास्ट में आता है, तो इन सबको अलग तरीके से लिखा जाता है। तो अभी हम सबसे पहले सीखेंगे कि बीच में सीधी रेखा वाले वर्ण। तो ऐसे हमारे व्यंजन जो है उसमें कौन कौन से है, क और फ। तो सबसे पहले देखो क। जब भी हम क लिखते हैं ना तो बीच में ऐसे स्टैंडिंग लाइन खींचते हैं और फिर देखो आगे क प्लस ख, क के नीचे है हलांत का चिन्ह और प्लस करके ख लिखा है, तो क जो है वो हलांत का चिन्ह है तो आधा है और ख जो है वो हम क के साथ ज्वाइंट करेंगे तो क्या बनेगा देखो ख, इसका उच्चारण होगा ख।
जब हम शब्द में बोलेंगे तो आप अच्छे से समझ पाओगे, जैसे कि मक्खी मक्खी, ठीक है? वैसे ही देखो फ, जब भी हम फ लिखते हैं ना तो फ में भी बीच में स्टैंडिंग लाइन यानी कि सीधी रेखा आती है तो उसको भी ऐसे ही लिखते हैं। आप देखो एग्जाम्पल, फ प्लस त, फ के नीचे हलंत का चिन्ह यानी कि वो आधा है, ओके? इसको हम ज्वाइंट करेंगे तो क्या बनेगा? फ्त। और इसके ऊपर से शब्द है दफ्तर, दफ्तर। ऐसे तो हम बहुत सारे हैं ना ऐसे शब्द संयुक्त अक्षर वाले बोलते हैं, पर क्या है कि अभी तक तो हम सिर्फ बोलते थे, अब आपको लिखना भी आ जाएगा, ओके? अभी इसके आगे है अंत में सीधी रेखा वाले वर्ण। अंत में सीधी रेखा यानी कि जो भी हम अक्षर लिखते हैं उसमें हम स्टैंडिंग लाइन लास्ट में लगाते हैं। जैसे कि यहाँ पर है च, प, स, ये तीन यहाँ पर दिए हुए हैं, पर ऐसे बहुत सारे हैं जैसे कि म, न, ध, घ, ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है? तो चलो इसके भी हम देख लेते हैं। च, च में है च प्लस छ। जब भी हम च को आधा करेंगे, नीचे हलंत का चिन्ह है, तो जब भी हम इसको दूसरा अक्षर ज्वाइंट करेंगे तो इसकी स्टैंडिंग लाइन जो लास्ट में बनाते हैं हम च में, उसको हटा देना है और दूसरा जो अक्षर है वो उसको ज्वाइंट करके लिखना है। जैसे कि देखो यहाँ पर है छ, इसको बोलेंगे छ, और इसके ऊपर से शब्द है अच्छा, अच्छा। जो अक्षर हाफ होता है ना वो हमें बहुत ही कम सुनाई देता है जब हम बोलते हैं तब। ऐसे ही देखो प, प प्लस य, इन दोनों को ज्वाइंट करेंगे तो क्या बनेगा? प्य, प्य। और इसके ऊपर से शब्द है प्यार, प्यार। इसके बाद है स, स प्लस त, स और त को ज्वाइंट करेंगे, स के नीचे हलांत का चिन्ह है तो वो आधा आएगा, तो आधा लिखने के लिए उसको जो लास्ट में उसकी स्टैंडिंग लाइन है, सीधी रेखा है, उसको हम निकाल देंगे और आधा स लिखेंगे और त उसको ज्वाइंट करेंगे। इसका उच्चारण होगा स्त।
इसका शब्द है नमस्ते। नमस्ते। ओके तो आपको समझ में आ रहा है ना अच्छे से? ठीक है, चलो अभी आगे देखते हैं। अभी सीधी रेखा वाले वर्ण भी हो गए, अंत में सीधी रेखा वाले भी हो गए। अब ये कुछ अलग है, ये है गोलाकार वर्ण। गोलाकार वर्ण किसको बोलते हैं? जिसमें कोई स्टैंडिंग लाइन आगे पीछे बीच में कहीं पे भी नहीं आती है। ऐसे जो वर्ण होते हैं ना, उसको हम बोलते हैं गोलाकार वर्ण। जैसे कि द द, ट, ड, ढ, ठ, ऐसे बहुत सारे हैं। तो ऐसे जो है ना, उसमें कोई स्टैंडिंग लाइन नहीं आती है, सिर्फ उसको हम गोलाकार वर्ण बोलते हैं क्योंकि इसको गोल करके लिखते हैं। देखो जैसे कि द है, तो द में कोई लाइन आपको दिख रही है? नहीं है। ऐसे जो होते हैं ना गोलाकार वर्ण, उसको संयुक्त अक्षर कैसे बनाते हैं, कैसे उसको ज्वाइंट करके लिखते हैं वो देखो। द प्लस य, तो द के नीचे हलंत का चिन्ह है, तो द जो है वो आधा है, तो देखो इस पर से बनेगा द्य। पर यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो द है उसके नीचे हलंत का जो चिन्ह है उसको वैसे का वैसे ही रहने देना है। क्यों? क्योंकि उसमें कोई सीधी रेखा नहीं है और दूसरा जो अक्षर है उसको हम डायरेक्ट ऐसे ज्वाइंट नहीं कर सकते, इसीलिए द जो है उसके नीचे जो हलंत का चिन्ह है वो ऐसे ही रहने देंगे और य जो है वो उसके बाजू में लिख देंगे, यानी कि वो संयुक्त अक्षर बन गया क्योंकि नीचे हलंत का चिन्ह है तो वो आधा है। ओके, विद्यालय, इसके ऊपर से जो शब्द है वो क्या है? विद्यालय। इसके बाद है ट। ट में भी ऐसे ही लिखेंगे, ट प्लस ठ, तो इसको जब हम संयुक्त अक्षर बनाएंगे तो लिखेंगे ट, उसके नीचे हलंत का चिन्ह और ठ, ठ। मुट्ठी, मुट्ठी, ये शब्द बनेगा। उसके बाद है ड, तो ड जो है उसके नीचे हलंत का चिन्ह प्लस ढ, और साथ में जब हम लिखेंगे तो बनेगा ढ। और इसके ऊपर से शब्द है बुढ़ा, बुढ़ा। ओके, तो ये जो है ना, ये हमने सीखा संयुक्त अक्षर कि दो अक्षरों को जोड़कर हम कैसे लिख सकते हैं।
हमारे बहुत सारे नाम भी होते हैं, जैसे कोई भी गर्ल्स का, बॉयज़ का भी नाम होगा, उसमें भी संयुक्त अक्षर आते हैं। पर अभी तक हम इंग्लिश में ही नाम लिखते थे तो हमें हिंदी में नाम लिखना नहीं आता है। पर आपको अपना नाम हिंदी में लिखना भी सीखना है तो आपको पता चलेगा। तो बहुत सारे ऐसे नाम होते हैं कि उसमें संयुक्त अक्षर आते हैं। ओके? तो अब आप जैसे जैसे ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग की प्रैक्टिस करोगे, राइटिंग की प्रैक्टिस करोगे तो आपको अच्छे से आ जाएगा। ओके? तो इसका बहुत ही अच्छे से ये रिवाइज करते रहना बेटा। ओके, अब हम बाद में मिलेंगे, फिर से मिलेंगे। बाय।